आएगा जयानुमान जेएडवांस आईटी मदरास द्वारा बहुत सारे लेटेस अबडेस, eligibility को लेकर के, time break को लेकर के बहुत सारी चीज़े release की गई हैं। हमारे काम के बात यह है कि जेएडवांस 2024 को लेकर के जो पहले कयास लगाये जा रहे थे, क्या students को third attempt मिलेगा, उसको IAT मदरास ने बिल्कुल कर दिया किलियर की जेएडवांस 2024 के लिए कोई third attempt नहीं दिया जाएगा। जेएडवांस 2024 में वो बच्चे जिन्होंने 2023 में 12 का एक्जाम देकर के पास किया है या फिर 2024 में जिन बच्चोंने बोर्ड का एक्जाम अभी दिया है या देने जा रहे हैं जिनके चल रहे हैं, वो बच्चे ही जेएडवांस 2024 के एक्जाम में बैट पाएंगे या IAT में ले पाएंगे ऐसे student जिन्होंने 2022 का board का exam दिया 2022 board का exam में जिनका result जो है 21st September 2022 के बाद आया है वो बच्चे 2024 में admission लेने के लिए eligible हैं लेकिन आप ध्यान दी दिये क्या कि maximumly boards का result 21st September 2022 year में 21st September से पहले ही आ गया है यानि 2022 में वो बच्चे बहुत rarely ऐसे होंगे जिनके board का result 21st September के बाद आया है जो की बहुत कम बच्चे होंगे इसलिए मानले जिए negligible है तो इसका मतलब है कि third attempt जेए advance में इस साल भी नहीं दिया गया है post covid केवल दो ही attempt दो ही साल वाले budget को दिया गया है खासकर बात यह है वो बच्चे भी बहुत बड़ी संख्या में है जिनका board में 75 परसंट नहीं है लेकिन IIT में admission के eligibility को इस साल भी जनरल OBC EWS के लिए 75 SCST के लिए 65 या फिर board में category wise top 20 परसंट eligibility को रखा गया है जो कि NIT, IIIT और GFTI के लिए भी equal यानि की same है जिन बच्चों ने अभी board का improvement exam दिया है उनके लिए राहत यानि relaxation की बात यह है कि अगर आप 2 साल board का exam दे रहे हैं यानि आपका 70 परसंट अगर board में नहीं बन पाया आप improvement का exam दे रहे हैं तो government या या NTA या फिर यह advance का यह कहना है कि दोनों mark sheet को सामने रखा जाएगा दोनों mark sheet में इसे सामने रखकर के जिस year में जिस particular subject में आपके higher marks हैं उस subject wise higher marks को 70% के eligibility या फिर 65 category के लिए 65% के eligibility में count किया जाएगा यानि अगर आप 2 साल improvement का exam दे रहे हैं या फिर एक साल देने के बाद अगले साल improvement का exam दे रहे हैं तो आपके 75% के eligibility को देखने के लिए दोनों year में से subject wise higher marks को देखा जाएगा individually higher marks को देखा जाएगा लेकिन अगर आप top 20% के eligibility के बात करते हैं तो NTA या J advance का यह कहना है कि अगर आप top 20% में आने के बात करते हैं तो आपको सारे subject से improvement का exam देना होगा अभी वो बच्चे जिनका board में 70% नहीं आपा रहे है 2024 वाले बच्चे जिनका 70% के eligibility नहीं हो पा रही है अगर वो यह चाहें तो वो improvement का exam दे सकते हैं जो कि एक subject में खासका CVAC board में current year में होता है लेकिन अगर उसका result जोसा counselling के time तक नहीं आएगा तो admission मिलना possible नहीं है यानि provisional admission IAT-oriented PLIAT के अंदर नहीं दिया जाता तो अभी आप ऐसा सोचते हैं कि आपका board में percentage नहीं है improvement का exam देना चाहते हैं तो इसका result जोसा counselling तक आना बहुत जरूरी है wish you all the best comment box में लिखिए आप क्या सोचते हैं कितना आपका eligibility है आपके future का plan क्या है जय हनुमान all the best